fuel valve के सारे पार्ट को मैंने यहाँ पे खोल दिया ताकि आप इसके वर्किंग को अच्छी तरह से और बहुत आसानी से समझ पाए। तो यहाँ पे आप देख लो, ये है हमारा देसी जुगाड़ वाला fuel tank और इससे हम लोग आज के टॉपिक को अच्छी तरह से समझने वाले हैं। तो लगातार गाड़ी को चलाते रहते हो और धीरे धीरे करके जो petrol है वो कार्बोरेटर में जाते रहता है। Hello friends, welcome to mechanical tech Hindi. Friends, ये है fuel valve जिसे petcock valve भी कहते हैं और सेम ऐसा ही petcock valve आप यहाँ पे लगा हुआ देख रहे हो। अक्सर अपने Bike में आपने इस fuel valve को यूज़ किया होगा, आपने इसे OFF के पोजीशन पे रखा होगा, RESERVE के पोजीशन पे रखा होगा, कई बार आपने इसे ON के पोजीशन पे रखा होगा। तो इस पोर्शन से बहुत हद तक आप वाकिफ है, जो कि आप यहाँ पे भी देख रहे हो। लेकिन इसके ऊपर में क्या होता है ये देखो आप, इसके ऊपर में ये दो जो पाइप होते हैं और इसके अलावा इसको जो हम लोग ON OFF RESERVE वगैरह करते हैं उस टाइम पे कैसे petrol कभी आता है कभी नहीं आता है, कभी petrol टाइम में होने के बावजूद RESERVE में आने के बाद से petrol नहीं आता है, ये सब कुछ आज की इस वीडियो आपको प्रैक्टिकली मालूम चलने वाला है। प्रॉपर ये पाइप को हटा के, इसके अलावा ये जो आपका नॉब देख रहे हो इसे भी खोल के मैं पूरी तरह से एक्सप्लेन करने वाला हूँ। इनफैक्ट इसके लिए मैंने एक छोटा सा अपना खुद का एक petrol tank भी बनाया है जहां पे मैंने इसे फिट कर दिया है। तो प्रॉपर मैं आपको इसके हेल्प से भी सब कुछ बताने वाला हूं। वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग और इंफॉर्मेटिव होगा, तो वीडियो को लाइक जरूर से कर दे और इसी तरह के और वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर से दबा दे। अब यहाँ पे अगर आप गौर करोगे तो यहाँ पे आपको देखो, यहाँ पे एक होल और आपको यहाँ पे एक होल दिखाई दे रहा है। बेसिकली ये जो दोनों होल है ये हमारा जो fuel tank है, यहाँ पे आप देख रहे हो इस वाले पोजीशन पे और इस वाले पोजीशन में जो है यहाँ पे, ठीक है, ये यहाँ पे जो टाइट हो गया है, जिसके वजह से होता ये है कि ये जो दोनों पाइप है, ठीक है, ये जो पाइप है वो यहाँ पे जो हमारा fuel tank है इसके अंदर में आप यहाँ से दिखा दो, इसके अंदर में चला जाता है, इन दोनों अलग अलग पोजीशन में होता है। तो पहले चलिए इन दोनों पाइप की ही बात कर लेते हैं। अब यहाँ पे आप ये जो बड़ा वाला पाइप देख रहे हो ये है ON पोजीशन का पाइप और यहाँ पे आप ये छोटा वाला ये वाला जो पाइप है ये है RESERVE पोजीशन पाइप। और इन दोनों ही पाइप की खास बात क्या है कि यहाँ पे जो बड़ा वाला पाइप है ON पोजीशन पाइप, यहाँ पे ये वाले ऊपर वाला पोजीशन में यहाँ पे एक जाली सा दिया गया जो कि आपको देखने को मिल रहा है। ये बेसिकली एक जाली सा है, ठीक है, एक होल सा भी है। और यहाँ पे छोटे वाले पाइप में भी देख लो कि इसी तरह के होल को दिया गया है। एक बार मैं आपको एक और सी इंटरेस्टिंग चीज़ दिखाना चाहूँगा, यहाँ पे आपको इसे खोल लेता हूँ, ठीक है। तो ये देखो ये पाइप जो है वो बाहर निकल गया। तो यहाँ पे आपको एक होल सा दिखाई दे रहा है। बेसिकली जब मैं इसे खोलूंगा तो यहाँ पे भी एक होल है, यानी इन दोनों ही जो पाइप है, इन दोनों ही पाइप का अलग-अलग यहाँ पे रास्ता जो है अलग-अलग होल दिया गया है इस रास्ते तक पहुंचने के लिए। अब यहाँ पे इन दोनों का जो काम कैसे अलग-अलग पोजीशन पे होता है ये भी आप समझ लो। अब यहाँ पे आपको ये जो छोटे-छोटे दो स्क्रू दिखाई दे रहे हैं, मुझे इसे खोलना होगा तब जाके ये जो नॉब है वो बाहर आएगा। तो मैं फटाफट से इसे पहले क्या करता हूँ, खोल लेता हूँ। तो ये देखो ये जो दोनों स्क्रू है ये यहाँ पे बाहर निकल गए हैं। इसके अलावा ये जो हमारे पास दिया हुआ पोजीशन वाला, ठीक है, इंडिकेटर वाला, इसे भी मैं क्या करता हूँ बाहर निकाल लेता हूँ। तो देखो ये भी बाहर निकल गया है।
यहाँ पे आप देख लो ये बाहर निकल गया अलग पोजीशन वाला, इसे हटा देता हूँ। अब ये देखो ये जो नॉब है ये भी बाहर निकलता है और यहीं से सारी चीज़ें जो है वो आपको क्लियर होने वाली है। वैसे नीचे वाला पोजीशन में आप ये जो देख रहे हो ये भी खुलता है, इसका क्या काम है आपको वीडियो में आगे अभी खोल के बताऊंगा, लेकिन पहले हम लोग इन चीज़ों को समझ लेते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे इंटरेस्टिंग बात क्या क्या, अगर आप इसे में देखोगे यहाँ पे fuel लिखा हुआ आपको दिखाई दे रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे इंटरेस्टिंग बात यह है कि सारे तरफ से तो ये बंद है, लेकिन यहाँ पे आपको एक होल सा दिखाई दे रहा है और सारा ये जो ON OFF reserve पोजीशन में अलग अलग petrol कभी आ रहा है कभी नहीं आ रहा कभी बंद हो जा रहा है, वो सिर्फ और सिर्फ इस होल के वजह से पॉसिबल हो पाता है। कैसे आप ये भी समझ लो, मैं आपको समझाता हूँ। जैसे कि मैंने आपको इसे खोल के बता दिया था कि यहाँ पे एक पाइप होता है, तो यहाँ से एक लाइन यहाँ से आया हुआ, एक लाइन यहाँ से आया हुआ, दो अलग अलग होल जो है वो इस वाले पोजीशन पे आए हुए हैं। अब आप यहाँ पे समझो कि एग्जैक्टली यहाँ पे होता क्या, फिर मैं आपको जो petrol tank हमने बनाया है उस पर डाल के सब कुछ मैं आपको प्रैक्टिकली शो कर दूंगा। पहले आप थोड़ा पे थियोरेटिकली भी समझ लो। तो यहाँ पे आपको होल दिखाई दे रहा है, तो एग्जैक्टली होता ये है कि जैसा कि आपको यहाँ पे पता है कि भाई ये भी आप देख लो ताकि क्लियर सब कुछ क्लियर हो जाएगा यहाँ पे, कि ये वाला पोजीशन जो होता है ये OFF का होता है, ठीक है। आपको पता है कि यहाँ पे अगर हम लोग इस नॉब को ले आएंगे तो OFF हो जाता है। ऊपर वाला पोजीशन होता है RESERVE का और नीचे वाला ये होता है ON का, ये याद रखिएगा, ठीक है, ये जरूरी है। अब यहाँ पे मैं क्या करता हूँ, इससे पहले होल जो है इसे अंदर डालता हूँ। तो जब मैं इसे सीधा इस तरह से इसके अंदर में डाल रहा हूँ, देखो ये मैंने सीधा इसके अंदर में डाला है, तो आप बताना, आप बताओ कि भाई होल किधर है, होल इस तरफ है। मैं फिर से शो भी करता हूँ, होल देखो होल यहाँ पे है। तो जब मैं इसे सीधा इस तरह से डाल रहा हूँ तो होल जो है वो यहाँ पे इस वाले पोजीशन पे आ गया है, ठीक है। लेकिन यही जब हम लोग शुरुआत करते हैं OFF वाले पोजीशन को समझते हैं, जब हम लोग इसे OFF कर देंगे यानी कि इस वाले पोजीशन पे ले आएंगे, इस वाले पोजीशन पे ले आएंगे तो क्या होगा कि जो होल इस तरफ था होल नीचे की तरफ आ जाएगा। देखो होल नीचे की तरफ आ गया ना, ये हमारा ON का पोजीशन ऊपर वाला, जब हम इसे घुमाएं तो होल जो है, होल जो है वो नीचे की तरफ आ गया, ठीक है। तो ये होल नीचे की तरफ आ गया है, ये हमारा OFF का पोजीशन है। अब चूंकि होल नीचे की तरफ से आ गया है इसलिए ये वाला जो पाइप है और ये वाला जो पाइप है ये दोनों ब्लॉक हो गया है, क्योंकि यहाँ पे ये वाला पोर्शन ऊपर आ गया है तो उसने क्या किया है, इन दोनों ही पोर्शन को ब्लॉक कर दिया है, यानी यहाँ से कोई भी petrol यहाँ से बाहर कार्बोरेटर में नहीं जाता है इस OFF वाले पोजीशन के वजह से। चलिए अब मैं आपको जो fuel valve का ON पोजीशन है उसके बारे में बताता हूँ। ये जो बड़ा वाला पाइप देख रहे हो, मैंने आपको बताया कि भाई ये ON पोजीशन वाला पाइप है और ON पोजीशन हम लोग क्या करते हैं कि जो वाल्व का नॉब है इसे नीचे की तरफ रखते हैं। अब यहाँ पे इंटरेस्टिंग बात आप देखो, जब मैं नॉब को नीचे की तरफ रखूंगा तो यहाँ पे आप देख लो इस साइड जो होल है वो आपको दिखाई दे रहा है होल, यानी कि जब मैं इसे अंदर डाल देता हूँ एक बार, ठीक है, ये मैं इसके अंदर डाल देता हूँ, तो यहाँ पे मैंने अंदर डाल दिया। अब अंदर डाल दिया यानी कि होल इस तरफ में है, होल इस तरफ, इसका मतलब क्या हो गया कि ये वाला जो पाइप है वो चालू है, इसका लाइन चालू है और ये वाला ब्लॉक हो गया, ठीक है। मैं एक बार खुद से खोल के दिखाता हूँ आपको एक बार, ठीक है। यहाँ पे आप देख लो होल है, हमने इसे नीचे की तरफ रखा है, ठीक है, ON के पोजीशन पे रखा है। पे क्या हो गया कि ये वाला जो लाइन है वो चालू हो गया। अब होता क्या है कि जब हमारा जो fuel tank है, जो petrol tank है, इसके अंदर जब petrol डालते हो, दस लीटर है, बारह लीटर है, पाँच लीटर, चार लीटर, जितना भी आप रखते हो, ठीक है, उस पर डिपेंड करता है। तो जब petrol ज़्यादा होता है, ज़्यादा होने का मतलब होगा कि जब RESERVE से ज़्यादा होता है, और RESERVE से ज़्यादा मतलब हो गया कि ये वाला जो आप, ये जो हमारा ये देख रहे हो, जाली देख रहे हो, इसका ये जो आखिरी वाला पोजीशन है, ठीक इससे इससे ऊपर जब petrol होता है और आपने यहाँ नीचे रखा हुआ ON के पोजीशन में, तो petrol आराम से petrol tank से, यहाँ से petrol tank से इस जाली से होते हुए इस पाइप में चला जाता है, ये पाइप में चला जाता है, पाइप से होते हुए यहाँ नीचे यहाँ पे आ जाता है और उसके बाद यहाँ पे हमारा इस लाइन से होते हुए कार्बोरेटर में जाते रहता है जब तक RESERVE से ज़्यादा petrol होता है। लेकिन जैसे ही जो petrol tank है वो RESERVE में आ गया, RESERVE में आने का मतलब क्या हो गया, मतलब ये हो गया कि petrol जो है वो ये वाला जो आखिरी वाला पोजीशन देख रहे हो, नजदीक से देख लो आप एक बार, इस वाला जो पोजीशन है इससे भी नीचे चला जाता है। अब जब petrol इससे भी नीचे जाएगा तो जाहिर सा बात है यहाँ पे कोई जाली वगैरह तो आपको दिखाई दे नहीं रही है, तो पूरी तरह से ब्लॉक है, यानी कि petrol का सप्लाई बंद हो जाता है। हालांकि fuel tank में petrol इस वाले पोजीशन पे है लेकिन जाली से नीचे है। तो और यहाँ पे क्या हो रहा है कि ये वाला जाली देख रहे हो आप, चूंकि हमने यहाँ पे ON में रखा हुआ है तो ये वाला लाइन तो ब्लॉक है, petrol जाली से तो जा रहा है लेकिन आगे नहीं बढ़ रहा क्योंकि हमने ब्लॉक किया हुआ, ON में किया हुआ है। तो सिर्फ ON में क्या होता है कि जो बड़ा वाला हमारा पाइप है, ये जो पॉइंट है इससे ऊपर जितना petrol है, जब तक हमारी जो Bike है वो RESERVE में नहीं आती तो ये जो लाइन अपना काम करते रहता है, यहाँ से fuel जो है वो निकलते रहता है। लेकिन जब Bike RESERVE में आ जाती है तो हम क्या करते हैं, या वैसे भी हम क्या करते हैं कि जब हम लोग ये जो वाल्व है इससे ऊपर की तरफ रखते हैं, ठीक है, ये जो वाल्व है इसे हम लोग RESERVE के पोजीशन पर रखते हैं। अब देखो RESERVE में क्या होता है, मैं इसे बाहर निकल के दिखाता हूँ आपको। तो RESERVE पोजीशन में देखो क्या हो जाता है कि ये जो हमारा होल है वो कुछ इस तरफ से होता है। देखो मैं RESERVE के पोजीशन में ही यहाँ पर इसे वापस लगा के दिखाता हूँ, आप यहाँ पे देखना ये चला गया है, यानी होल इस तरफ है। इसका मतलब क्या हुआ कि ये वाला जो हमारा लाइन है ये लाइन ON हो गया है, ये चालू हो गया है, इधर जो है ये लाइन बंद हो गया है। अब देखो RESERVE में क्या होता है कि भाई petrol चाहे ज़्यादा रहे कम रहे, पाँच लीटर रहे, एक लीटर रहे, दो लीटर रहे, दस लीटर रहे, उससे बिल्कुल फ़र्क नहीं पड़ता है। ये वाला जो हमारा पाइप है ये चालू हो गया, ये वाला जो हमारा लाइन है ये चालू हो गया RESERVE पोजीशन में। तो होता ये है कि जब RESERVE से नीचे petrol आता है तो भी यहाँ से ये जो पोजीशन है इससे हमारा petrol जाने लगता है। अगर बहुत कम हो जाए, इतना नीचे में आ जाए, मतलब समझ लो आप एक सौ, दो सौ, ढाई सौ एम एल petrol ही बचा है, यहाँ पे एकदम आया हुआ petrol नीचे में, फिर भी इस वाले पोजीशन से क्या होता है कि ये लाइन चूंकि चालू है, यहाँ पे आप जाली दिखाई दे रहा है, आपको होल दिखाई दे रहा है, तो यहाँ से fuel आने लगता है और यहाँ से हमारा जो है वो कार्बोरेटर में जाने लगता है petrol. बेसिकली ये जो हमारा तीन अलग अलग पोजीशन है, OFF का, ON का और जो RESERVE का, यहाँ पे जस्ट इस होल के वजह से चेंजेस होते रहता है इनके लाइन में और ये इस तरह से काम करते रहता है। टॉपिक में आगे बढ़ने से पहले कार से जुड़ी हुई कुछ इंपॉर्टेंट बातें मैं आपके साथ शेयर करना चाहूंगा।
अब मैं आपको बताना चाहूंगा कि अगर आपके पास कार है और आप अपने कार के लिए 100% जेन्युइन स्पेयर पार्ट्स चाहते हो तो इसमें आपकी हेल्प करेगा Budmo dot com. Budmo dot com online spare parts के एक्सपर्ट है और यहां से आप इंडियन कंपनीज के साथ साथ जितनी भी विदेशी कंपनी की कार्स है उनके भी 100% जेन्युइन स्पेयर पार्ट्स आसानी से ऑर्डर कर सकते हो। इंटरफेस बहुत ही आसान है, जस्ट आपको अपने कार की manufacturing company, model, year, variant को डालना है। उसके बाद आप अपने कार के मॉडल के हिसाब से 100% जेन्युइन स्पेयर पार्ट्स आसानी से यहाँ पे सर्च कर सकते हो। साथ ही आपको यहाँ पे अपने कार के मॉडल के हिसाब से ओ ई एम कैटलॉग भी देखने को मिल जाएगा। कार के हर एक सेक्शन के लिए, जैसे कि इंजन, ट्रांसमिशन, स्टीयरिंग और बाकी के सभी सेक्शन के लिए अलग-अलग कैटलॉग आपको देखने को मिल जाएगा। उस कैटलॉग में उस सेक्शन के सारे पार्ट्स का आपको डिटेल देखने को मिलेगा। पार्ट का नाम, पार्ट का नंबर, पार्ट का डिस्क्रिप्शन, वो पार्ट कितना लगेगा, ये सब आप यहाँ पे देख सकते हो। साथ ही आप हर एक पार्ट की अपने कार के साथ कंपैटिबिलिटी को भी चेक कर सकते हो और अगर पार्ट आपके कार के साथ कंपैटिबल हो जाए तो फिर आप उसे आसानी से यहां से ऑर्डर कर सकते हो। यहां पे आपको 10 दिन का रिटर्न पॉलिसी भी देखने को मिल जाएगा। तो बुडमो डॉट कॉम के ऑफिशियल वेबसाइट का लिंक मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, तो प्लीज आप बुडमो डॉट कॉम पे जाए और वहां से अपने कार के लिए स्पेयर पार्ट्स को जरूर से ऑर्डर करें।
चलिए अब मैं आपको बताता हूं कि जो fuel valve है वो प्रैक्टिकली कैसे काम करता है। तो मैं ये जो जा रही जो बॉटल है, इसमें इस बॉटल से जो petrol है, ओरिजिनल petrol है, इसे डाल देता हूं और फिर मैं आपको तीनों पोजीशन के बारे में समझा देता हूं। तो इसी तरह से आप जो fuel tank आपकी गाड़ी का petrol होता है उसके अंदर में petrol पंप में जाके इस तरह से मान लो आप petrol डलाते हो, ठीक है। तो चलो पहले OFF की पोजीशन की बात करें। देखो अभी मैंने क्या किया है कि जो fuel valve, जो petcock valve है, इसे OFF वाली पोजीशन पे रखा है। तो आप देखो यहाँ पे ये जो हमारा होल है इससे कोई भी petrol बाहर नहीं निकल रहा है। जब आप अपने Bike में petrol डलाने के बाद इस fuel valve को नीचे की तरफ ON के पोजीशन में कर देते हो तो देखो petrol जो है वो निकलना शुरू हो गया, petrol लगातार निकलते जा रहा है। हालांकि नीचे मैंने यहाँ पे बकेट रखा हुआ ये वाला, तो यहाँ पे सब कुछ गिर रहा है। तो यहाँ पे देखो कि भाई RESERVE वाले पोजीशन में सिर्फ आप चलाते रहते हो, लगातार गाड़ी को चलाते रहते हो और धीरे धीरे करके जो petrol है वो कार्बोरेटर में जाते रहता है। आप देखो ये कब तक जा रहा है ये जानना इंटरेस्टिंग है, यहाँ पे देखना इंटरेस्टिंग है। तो देखो अब धीरे धीरे ये निकलना बंद हो गया। हालांकि आपका जो petrol tank है उसके अंदर में petrol तो अभी भी आप देख रहे हो यहाँ पे, लेकिन देखो धीरे धीरे करके यहाँ से अब जो petrol निकलना है वो बंद हो गया है। वो बंद क्यों हो गया आप ऊपर आके पर दिखा दो आप यहाँ पे कि जो कि मैंने आपको शुरू में बताया था कि भाई ये वाला जो पोजीशन है, यहाँ पे जो हमारा नेट सा दिया गया है, यहाँ पे जो होल सा दिया गया है, जो petrol है उसके नीचे आ गया है। इस वजह से ही आपको देखने को आपको साफ साफ यहाँ पे दिखाई दे रहा है भाई कि जो petrol है वो RESERVE में आ चुका है। इस वजह से यहाँ पे ये ON है, फिर भी क्या हो रहा है कि भाई कोई भी petrol यहाँ से बाहर नहीं निकल रहा है। अब यहाँ पे हमें इसे RESERVE के पोजीशन में लाना होगा। RESERVE के पोजीशन में ये होता है कि ये जो आप यहाँ पे छोटा वाला पाइप देख रहे हो ये एक्टिवेट हो जाएगा, ये जो हमारा लाइन है ये लाइन खुल जाएगा और यहाँ से petrol निकलने लगता है। तो चलो मैं इसे RESERVE के पोजीशन पे ले आता हूँ। ये जो petrol है वो निकलना फिर से शुरू हो गया है। ऊपर में बड़ा वाला जो पाइप है वो अभी काम नहीं कर रहा है और यहाँ पे छोटा वाला जो पाइप है वो एक्टिवेट हो गया। ये वाला जो लाइन है वो हमारा एक्टिवेट हो गया। और सेम इसी तरह से आपके Bike में भी काम होता है। जो हमारा OFF का पोजीशन हो या RESERVE का पोजीशन है, जब ON में आप रखते हो तो यही होता है। अब आप RESERVE में नहीं रखोगे, ज़्यादा भी petrol रहेगा तो भी यही होता है। ज़्यादा petrol भरा हुआ आपने RESERVE में रखा है तो भी शुरुआत से ही इसी लाइन से छोटे वाले पाइप से ही होके ही जो petrol है वो कार्बोरेटर में जाते रहता है और ये तब तक जाते रहेगा जब तक आपका जो petrol tank है उसके अंदर में जो petrol है वो पूरी तरह से खत्म नहीं हो जाता है, जो कि आप यहाँ पे देख भी रहे हो। और इस तरह से सारा petrol जो है वो आपकी गाड़ी का जो कार्बोरेटर है वहां पे चला जाता है और इंजन में जाके वो बर्न हो जाता है।
चलिए अब मैं आपको इसे जो खोल के दिखा देता हूँ कि ये क्या है, क्यों दिया जाता है, मैं आपको वो भी समझा देता हूँ। तो देखो मैंने इसे खोल दिया है, ओके, ये वाला पोजीशन देख रहे हो आप। तो बेसिकली होता क्या है कि अगर इन केस किसी वजह से यहाँ पे कोई गंदगी वगैरह जमा हो गई है, ये पोजीशन जो है ब्लॉक हो गया है, तो एयर से पंप करने के लिए या इसे साफ़ करने के लिए इसे यहाँ पे दिया जाता है। जस्ट ये काम इसका होता है। मैं इसे यहाँ पे टाइट कर देता हूँ और इसलिए ही यहाँ पे आप जो Petcock Valve है उसके नीचे में इस वाले पार्ट को देखते हो।
तो फ्रेंड्स उम्मीद है कि आज की इस वीडियो से आप fuel valve का जो तीनों अलग-अलग पोजीशन है वो क्या काम करता है, कैसे काम करता है, ये बहुत अच्छी तरह से आप समझ गए होंगे। काफ़ी मैंने डिटेल में आपको समझाया है। उम्मीद है वीडियो भी आपको पसंद आया होगा। वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर से कर दे। वीडियो के बारे और चैनल के बारे में अपनी राय आप मुझे कॉमेंट करके जरूर बताएं। इसके अलावा अगर आप चैनल पर नए हो या अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन को भी दबा दे ताकि आने वाले इंपॉर्टेंट वीडियोस के अपडेट आपको नोटिफिकेशन के थ्रू मिलते रहे। मिलते हैं अगले वीडियो में। Thanks for watching this video. Good bye.